असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हो ताहिर देजीटे की चैनल से और आज की इस वीडियो में आपके साथ बात करने जा रहा हूं कि अगर आप OKX पे किसी से डील करते हैं यानि P2P पे जो है आप डील करते हैं और आप वहां से Bitcoin यूए और फिर USDT हैं या कोई भी cryptocurrency वहां से buy करना चाह रहे हैं तो आपको वहां पे पेमिट करनी होते ही different payment method होते हैं यानि आप Payoneer से, Wise से, Skrill से या फिर पाकिस्तान जो इसी पैसा, Jazz Cash वगएरा से पेमिट कर सकते हैं अब उसमें ऐसा होता है कि बहुत अगला बंदा आपके साथ fraud करने कोशिश करता है यानि कि आपने उसक पेमिट करने का इक option होता है need help का जब आपके वहां जाते हैं तो आपके वाज काफिस सारी options आ जाते हैं तो एक जिसे जहन वे रखें कि जब आपने payment कर दी है उसके पड़ा आपने Pay Now का जो option होता है उसके लाजमी confirm करना है कि यह आपने पे कर दिया है और अगर कोई बंदा आपके सारी तो वहां पे आप उसको जागर report करते हैं उसके बाद जो है जितने भी आपके प्रूफ हैं याई जो आपने payment send की होती है उसके screenshot वारा जो तमाम उसी चैट में upload कर दें उसके बाद जो है आप वह जो टीम है कि OKX की वह उसको review करती है और फिर वो decide करती है कि किस के favor में ये case देना है तो एक चीज़ जेन में रख लीजिए कि जो details आपको chat में मिल रही है उनहीं पर आपने deal करनी है WhatsApp पर या Telegram पर जाकर deal मत करें उसमें आपके सार फ्रॉड के जारा chance होते हैं तो लेकिन OKX में जो आपके सार डील हो जो बंद आपको detail दे account की सिर्फ आप आपने इसके उपर जो है payment send करनी होती है अगर pay now के उपर आप क्लिक करेंगे तो यहां से आपके पास देखें उनकी details show हो रही है कि यह यहाँ पर आपने payment send करनी है जब आपके payments complete हो जाए तो आपने payment completed यह उपर click करना होता है और confirm करना है कि आपने payment send कर दी है और देखे यहाँ पर मेरे पार यह शो हो रहा है कि order paid और pending confirmation from the seller तो view details की उपर अगर आप जाएंगे तो यहाँ आपके पास देखिए कुछ options आ रहे हैं और यहाँ से जो भी इनमें से suitable option है आपने वह एक select कर लेना है कि यह बंदा आपके fraud करना ही कोशिश कर रहा है यहाँ कोई भी जो भी issue है आपको जो सही लगता है वह आप यहाँ पर select करके report कर दीजिए और तमाम details यहाँ चैट में share कर दीजिए और फिर आप में जो है case यह